परड़कल पार्टीज चैप्टर का यह थर्ड टूटूरियल पार्ट है और हम अल्रडी काभी कुछ पढ़ चुके हैं परड़कल पार्टीज को लेके कि उनका मीनिंग क्या होता है और उनके जो डिफरेंट कम्पोनेट्स होते हैं वो क्या होते हैं और उसके बाद हमने यह पढ़ा था कि उनके functions क्या होते हैं पर्टिकल पार्टी के और functions को पढ़ने के बाद हमने देखा था कि उनकी necessity क्या है तो हमने देखा कि उनकी necessity काफी जादा है बलकि democracy में they are the most dominant element तो अगर party system इतना जरूरी है किसी democracy के लिए तो किस प्रकार के party system को हम दुनिया में देखते हैं तो हमने party system को भी पढ़ा कि one party system है, two party system है, multi party system है और उसके बाद Indian context में अब हम पढ़ने जा रहे हैं इस part में कि national parties कौन सी होती है और जिने हम राश्टी दल कहते हैं और state parties कौन सी होती है जिने हम original parties भी कहते हैं इस अब हमको study करना है लेकिन उसके पहले मैं एक overview दे दूँ आपको कि अगर किसी को political party बनानी है तो वो बनाता है चुनाओ में लड़ने के लिए कि political party बनाई जाती है चुनाओ लड़कर government form करने के लिए अब जीतती है हारती है नहीं form कर पाती है वो different thing है वो एक अलग बात है तो election commission of India यानि की EC तो उसके पास party को register करना पड़ता है और register करने के बाद जब party register हो जाती है तो election commission उनके भी दो categories बनाता है यानि कि एक तो वो ह होती है जो unrecognized होती है मतलब की register तो होती है लेकिन they are unrecognized और जो recognized parties होती है उनमें भी दो होती है में national parties यानि की जो राश्टी दल होते हैं और state parties जिने हम regional parties भी कह सकते हैं तो political party को registration करना पड़ता है EC के साथ election commission of India के साथ election commission of India उन्हें दो ग्रूप में बाढ़ता है recognized and unrecognized और जो recognized parties होती है मनता प्रब्दल होते हैं वो भी national और state होते हैं तो हमें ये पढ़ना है आगे हम पढ़ेंगे कि national parties कौन सी parties कहलाती है और state parties कौन सी parties कहलाती है लेकिन इसके पहले हमें ये भी समझना जरूरी है कि हमारे हैं जो elections होते हैं वो generally elections होते हैं जो एक राश्टी government form करने के लिए जिसे हम national government कहते हैं जो पूरे देश का साथ से चलाती है तो उसके लिए general elections होते हैं जिने हम आम चुनाओ कहते हैं और उसके बाद state के भी चुनाओ होते हैं जो कि होते रहते हैं एक साथ तो कभी state के चुनाओ होते नहीं है इनको हम कहते हैं लोग सभा के चुन तो इसलिए हम इन टर्म्स का यूज करेंगे जब हम समझने कोशिश करेंगे और हमारे हाँ लोकल गौवर्मेंट के भी चुनाओ होते हैं जैसे कि पंचायती और मिनिस्टिपल बॉडिस के जो हम अलड़ी फैडलियम के चप्टर में पढ़ चुके हैं लेकिन हम यहां पर इन 545 लेकिन टू नॉमिनेटेड होती है तो 543 पे चुना होता है आए अब हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और सीधा पहुंचते हैं नेशनल पार्टीज की तरफ यह हैं नेशनल पार्टीज डेमोक्रेसी डेट फॉलो अफैडल सिस्टम वो डेमोक्रेसी जो फैडल वो घडर में देखी नाफ़ को मिलते हैं कहां जहां पे फैडराल स्टक्चर है अब जैसे श्रिलंका कर मुदार लें दिमोक्रेसी है लेकिन वहां पे federal structure नहीं है वहाँ सिर्फ और सिर्फ national government होती है power sharing of federalism के chapter में हम already इन सब को study कर चुके है go and watch और हाँ यह आपको पता ही है कि chapter explanation series है यहाँ पे हम सिर्फ book का text matter उसको explain करते हैं और कभी-कभी extra information भी आपको देते रहते हैं concepts को clear करने कोशिश करते हैं लेकिन अगर आपको points चाहिए आपको notes चाहिए board exam के लिए तो उसके लिए आप हमारी जो notes series है उसे आप देख सकते हो और उनके videos को ढूड़ने में problem नहीं होगी आपको सिर्फ chapter का name लिखना है अब उसके आगे अजीत सर लिख देना है AJET and अजीत सर वो वीडियो आपको मिल जाएगा तो दो तरह के राजनितिक दल हमें पड़कल parties देखने को मिलती है parties that are present in only one of the federal units ये federal units हैं जैसे हमारे यहां भी 28 states हैं क्योंकि जम्मू कश्मीर को एक unit territory बना दिया गया है तो 28 states हो गये तो these are the federal units एक national government होगी और हमारे यहां अगर हम state को लें तो 28 federal units हैं इनमें अलग सरकारे होती हैं और इनका chief minister होता है इन federal units का जिने हम state कहते हैं अपने हाँ तो इसलिए कुछ parties तो ऐसी हैं जो present in only one of the federal units तो one of the federal units का मतलब 28 federal units हैं तो इसमें से किसी एक में से माली जी उत्तरप्रदेश यहां माल लेते हैं बिहार किसी एक में ही वो parties सक्री होती हैं active होती हैं चुनाओ में participate करती हैं और आप position में बैठते हैं कि government form करती हैं तो एक तो यह दल हो गए and parties that are present और ऐसे भी दल होते हैं in several or all units of the federation तो कुछ दल ऐसे भी होते हैं जो 28 के 28 राज्यों में भी शक्री होंगे, active होंगे चुनाओ में participate करते होंगे या कुछ राज्यों में जैसे 3 राज्यों में 4 राज्यों में, 5 राज्यों में इस तरह की भी दल होंगे और साथ-साथ पूरे देश में भी उफैले हुए होंगे जैसे अगर हम उधार लें तो Congress है और BJP ये दो ऐसे दल हैं जो लगबग हर राज में शक्री है यहनि कई statesmen की governments भी form हुई है तो ये बात यहां पर आपको समझ में आ जानी चाहिए कोई problem नहीं होनी चाहिए इंडिया में भी ऐसा ही है कुछ हमारे हां country white parties है मतलब पूरे देश में शक्री है विच अरकार national parties इन्हें हम national parties कहते है राश्टी दल कहते हैं जो पूरे देश में जब चुनाओ होता है तो वहाँ पे वो अपने उम्मिदवारों को खड़ा कर सकते हैं candidate खड़ा कर सकते हैं चुनाओ लाड़ा सकते हैं पूरे देश में किसी भी राज में किसी भी seat पर these parties have their units in various states तो यह जो national parties होती है इन parties की जो units होती है मतलब इनकी working जो organizations होते हैं वो कई states पर पाए जाते हैं जैसे उधरन के लिए अभी देखें national government BJP की है पुरे देश के लिए बनी हुई है अब अगर हम देखें तो MP में भी इनकी सरकार है UP में भी इनकी सरकार है तो वही बात हो गई ना कि यह national parties हैं और इन parties की units other states में भी होती है Congress की बात करें तो Congress national government तो form नहीं कर पाई अब की बार यानि पिछले दो बार से 2014 elections हुए उसमें भी और 2019 elections हुए उसमें भी वो government form नहीं कर पाई लेकिन अगर हम राजिस्थान की बात करें अगर हम 36 गड़ की बात करें तो यहां पर Congress की सरकार है तो इस तरह की parties national parties होती है जिनकी government other states में भी हो सकती है लेकिन अभी हम आगे देखेंगे कि national parties का criteria क्या होता है बट बाई अन लाज कुल मिला कर अगर हम देखें तो all these units follow the same policies तो यह दो भी समझने में problem नहीं होने चाहिए कि जितने भी units होती है मतलब माल लिजे कि एक मतरपरदेश में और एक उतरपरदेश में अगर सरकार बनी हुए बीजेपी की और केंदर में भी सेंटर में भी national government में बीजेपी की है तो चाहिए UP में बीजेपी government हो चाहिए UP में बीजेपी government हो ये follow करेंगी same policies जो यहां की national government है वो चाहेगी ये लगबग हाट जगह आपको देखने को मिलेगा जहां Congress की सरकारे हैं वो उनकी समान नीतियां होंगी same policies होंगी same ideology पे work करेंगे तो वो चीज यहां लिखे गई है ये कुल मिला कर अगर हम देखें तो जो national parties होती है उनकी जो सरकारें अलग-अलग राज्यों में बनी होती है वो same policies को follow करती है same programs को follow करती है और same runnity को भी follow करती है strategy that is decided at the national level अब इसमें जैसे मालीज आप जानते हैं कि सोनिया गांधी हो गई अभी तो जी भी थें राहूल गांधी हो गए अब पता चला कि ये जो निंड लेते हैं वहीं Congress को सब को मानना पड़ता है कभी कहा जाता है कि परिवार की party है इसमें कोई democracy नहीं है इन्होंने जो कह दिया वो सब लोग मानों उसको तो अब चाहे इनकी सरकार किसी भी राज में बनी होगी उसका मुखमंतरी इनकी बातों को नकार नहीं कर सकता follow करना ही करना है तो national level पे जो policies बनती है जो बाते कही जाती है जो direction मिलता है राज की सरकारों को मानना पड़ता है ठीक यहीं यहाँ बीजेपी भी लग होता है कि national government है Mr. Modi है Amit Saan है और जो बड़े-बड़े नेता है बीजेपी की जो केंदर में सक्क्री है वो जो कहेंगे उनकी सरकारों को चाहे वो MP में हो चाहे UP में हो चाहे करना टक में हो मानना पड़ेगा इस अमल लिजेए कि national government की branches है Every party in the country has to register with election commission अब यहाँ से आपको थोड़ी जानकारी मिलती है कि हर party को पहली बाद तो election commission के पास registration कराना पड़ता है While the commission treats all parties equally वैसे सिद्धानतता अगर हम देखे पिंसपली तो election commission सारी partyों को बरबर की नजर से देखता है कोई भेदभाव नहीं करता It offers some special facilities to large and established parties लेकिन फिर भी वो जो बड़े दल होते हैं और जो इस्थापित दल है मतलब काफी समय से अच्छा परदर्सन करते चले आ रहे हैं वेल नोन हैं पुराने दल हैं popular हैं parties राज्यों में सरकार बनाते हैं केन में भी बना देते हैं तो उस तरह के दलों को कुछ special facilities दी ही जाती है तो वैसे तो equally रखता है सबको equal status पे लेकिन फिर भी facilities के मामले में सबको बरबर facilities नहीं मिलती इस parties are given unique symbol तो यह जो बड़े दल होते हैं जिने हम कह सकते हैं कि जो हमारी national parties है यह state parties है तो इनको unique symbols मिला करते हैं मला वो symbols जो कोई दूसरी party यूज नहीं कर सकती जैसे BJP का है जो कमल का fool है अब यह किसी दूसरी party को नहीं मिलेगा और जो congress है उसका हाथ का पंजा है वो किसी दूसरी party को नहीं मिलेगा यह unique symbols हो गए हाँ state parties के बारे में यह नहीं कहा जा सकते only the official candidates of that party can use that election symbol इसके लाव official candidates official candidates के मतलब यह होता है कि यह party जैसे BJP है, Congress है एतरीन मूल Congress है या बहुजन समाज party है, BSP है तो यह लोग जो candidate अपनी party की तरफ से खड़ा करेंगे तो वो candidates चनाव लडेंगे और इनके election symbol को use करेंगे जैसे BSP के election symbol क्या है हाथ है, elephant है तो BSP की तरफ से जो कोई चनाव लडेगा वो elephant चनाव पर चनाव लडेगा parties that get this privilege तो जो parties को यह special privilege मिलता है विशेशा दिकार मिलते हैं मनलब आम पार्टियों से ज्यादा facilities मिलती हैं ज्यादा दिकार मिलते हैं तो privilege हो गए वो और इन सम अधर इस्पेसल facilities आर रिकगनाइज तो जिन parties को special facilities मिलती हैं आम पार्टियों की तुलना में उन्हें हम recognized parties कहते हैं by the election commission कर्टेगरी बनाता है तो recognized की कर्टेगरी की जो parties होती हैं उन्हें special facilities दी जाती हैं उसमें भी national labor यानि national parties और state parties होती हैं that is why these parties are कार्ट रिकटिकल पार्टियों इसलिए ने recognized particle parties कहा जाता है यानि कहने के मतलब यह है कि recognized particle parties वो parties हैं जिनका unique symbol होता है, मतलब unique symbol होता है, उन्हें कुछ facilities अलग से मिलती हैं, और वे well-established political parties होती हैं, इनके criteria क्या होते हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे, special facilities में जैसे जो government के, जो media platforms है, जैसे radio है, tv है, तो इसमें free broadcast का time मिलता है इनको, electoral roles उनको उपलब्द कराए जाते हैं और भी election commission इनसे consult करता है अगर चुनाओ डेर्स घुशित करनी हो इनके जो परचारक होते हैं इनको भी कुछ अलग से सुखसुधाय मिलती हैं कुछ facilities मिलती हैं जो कि unrecognized parties को नहीं मिलती है और आपको आप समझने में टाइम नहीं लगना चाहिए कि recognized parties निश्चित रूप से अच्छा performance करती है और जो unrecognized parties होती हैं वो parties तो हैं लेकिन वास्तों में उनका कोई अस्तित्व खास चुनाओ के मैदान में नहीं रहता यह site दी गई है site पे जाके आप जानकारी ले सकते है election commission of India की और जो site होती है जिन पर लोग खड़े होते हैं उन्हें constituency कहते हैं यानि चुनाओ छेत्र यह भी आपको पता होना चाहिए तो अगर उसमें Parliament के चुनाओ हो रहे हैं तो कोई MP खड़ा होगा तो वो भी constituency कहलाएगी और अगर किसी MLA का चुनाओ हो रहा है वो खड़ा है किसी चुनाओ छेतर से तो भी constituency ही कहलाएगी Now, election commission लेड डाउन detailed criteria मतलब उसने कि scale एक माबदंड बनाया हुआ है, एक measurement बनाया हुआ हुआ है कि कैसे हम तै करेंगे proportion of votes and seats that a party must get in order to be a recognized party कि कितने votes मिलने चाहिए या कितना percentage of votes मिलना चाहिए proportion मिलना चाहिए या कितने seats मिलनी चाहिए जिसके अधार पर हम यह तै करेंगे कि यह recognized party है कि नहीं recognized party के मतलब यह national party है कि नहीं या state party है कि नहीं a party that secures at least 6% of total votes in the election to the legislative assembly of state and wins at least 2 seats in recognized as a state party तो state party देखे state party किसे कहते है national party किसे कहते है इसमें दिया गया लेकिन मैं इसे आपको अलग से समझाने की कोशिश करता हूँ और इसके लिए हम लेते हैं एक writing board तो सबसे पहले हम समझते हैं कि national parties क्या होती है what are national parties तो इसमें तीन conditions है इन में से कोई भी condition फुल्फिल करनी पड़ती है जैसे पहली condition ये है कि लोग सबह कि जितने भी seats है उसका 2% अगर parties जीतती हैं तो और अगर हम जितने भी seats लोग सबह की यानि कि parliamentary चुनाव जब होते हैं तो 545 seats हैं जिस पे 543 पर चुनाव होते हैं इनका percentage अगर निकाला जाए तो लगबग 11 seats का बनता है तो 2% seats का मतलब अगर वो 11 seats जीत के आती हैं अभी फिलहाल में तो यह ही सिती है कहां लोग सबह में यानि कि parliament की चुनाव में जब general elections होते हैं तो अगर वो 11 seats जीतती हैं जोकि 2% of seats के बराबर है जीत ली थी और जवाला नेरू हमारे पहले चुनेवे प्रदान मंतरी बने थे और उस वक्त जो इस्टेंथ थी यानि कि जैसे 489 seats पे चुनाव हुए थे टोटल स्टेंथ 500 थी अब इस वक्त हमारे हां जो टोटल स्टेंथ है वो है 545 और 543 पे चुनाव होते हैं और जो Constitution के इसाब से Maximum seats जो Parliament में है वो 552 तक हो सकती हैं तो अभी हम इस कोटे को पूरा यूज नहीं कर रहे हैं आगे जनसंख्या बढ़ने पर और इस कोटे तक हम लोग पहुँचेंगे तो उस वक्त भी अगर यह नियम लागू रहते हैं तो 2% of seats जीतनी पड़ेंगी तो यह मैंने छोटा साब को description दिया इससे मैं हटा देता हूँ तो पहली condition तो यह है कि 2% of seats यानि 11 seats जीत लें प्लस इसके साथ एक condition और जोड़ी हुई है वो यह कि यह जो 11 seats जीतेंगे यह लगबग minimum 3 different states से होनी चाहिए किसी एक state से नहीं होनी चाहिए तो यह condition एक बनती है यह 11 seats जीते और वो भी कम से कम 3 राजियों में से जीते 4 से 5 से जीते चलेगा लेकिन 3 से कम नहीं होनी चाहिए तो वो national party बनेगी दूसरी condition यह है कि अब इसमें देखे दो condition लगा दी गए अगर मैं यहाँ पे इस तरह से line खीज़िए दू तो now two conditions दूसरी यह है कि parliamentary elections हो या state elections हो 6% of votes अगर कोई party पाती है यहाँ पर votes का मतलब होता है valid votes यानि जो election commission जिने valid votes कहता है जिने गिंती में यूज किया जाता है किसी भी candidate के result को निकालने के लिए क्योंकि कई votes invalid भी घोशित कर दिये जाते हैं तो नियम के मताबिक votes पढ़ते हैं तो उन्हें valid vote कहा जाता है तो उसके total 6% votes वो भी कोई elections हो चाहिए state elections हो चाहिए वो पर्लेमेंटरी elections हो उसके 6% votes और ये जो 6% votes हैं ये कम से कम इसके साथ condition जुड़ी हुई है वो ये चार या चार से ज़्यादा राज्यों में यानि 4 या 4 से ज़्यादा states में ये 6% votes मिलने चाहिए पाल्टी को 5 राज्यों मिल जाए 6 राज्यों मिल जाए और एक condition इसके साथ और जुड़ी है कि वो 4 लोगसभा seats भी जीते यानि उसके 4 MP भी होने चाहिए क्योंकि लोगसभा में MP चुनके जाते हैं तो देखें यहाँ पर कितनी condition हो गई 3 conditions हो गई एक condition ये हो गई दूरसी condition ये हो गई तिरसी condition ये हो गई यहाँ पर सिर्फ दो conditions थी अगर हम इने बंद कर दें rectangle में तो एक condition और दूसरी condition और इसमें हम देखें तो एक condition ये हो गई 6% votes की दूरसी condition हो गई कि कम से कम 4 राजियों में होनी चाहिए और तिरसी condition ये हो गई कि 4 लोगसभा seat भी होनी चाहिए तो इसमें 1 condition and 2 conditions इसमें 1 condition 2 condition and 3rd condition तीसरा ये है कि अगर national party होना है किसी party को तो वो एक recognized party होनी चाहिए recognized state party होनी चाहिए तो आप सोचेंगे कि अगर वो recognized state party है तो किसी एक राजियों में हो तो काम चलेगा जैसे माली जे समाजवादी party है तो वो यूपी में एक recognized state party है लेकिन नहीं इसके साथ भी condition जुड़ी हुई है यानि एक condition और जुड़ी हुई है वो ये है कि लगबग 4 states में वो एक recognized party होनी चाहिए तो अगर कोई party चार राजियों में state party के रूप में जानी जाती है तो भी वो एक national party कहला सकती है तो अब हम आगे चलते हैं यानि national parties आपको clear हो गई होगी चाहिए condition पूरी करे तो भी national party चाहिए condition पूरी करे तो भी national party और ये condition पूरी करे तो भी national party कहलाएगी और इस समय total national parties इस video के बनाए जाने तक 8 हैं जैसा कि आप image में देख रहे हैं total 8 national parties हैं इंडिया में इस वब जिसमें सबसे नया जो राजनितिक दल है वो है NPP National People's Party जो PA Sangma के द्वारा जिसकी निउडाली गई थी अब वो नहीं है इस दुनिया में Konaard Sangma अब इसको लीट करते हैं और उसके पहले जो पाल्टी बनी थी AAP आम आदमी पाल्टी हलांकि वो एक state party है वो national party नहीं है तो NPP सबसे नया राजनितिक दल है और ये एक national party है national party group में अगर हम देखें तो Now we come to state parties state parties यानि राज इस तर पे जो पाल्टियां मानता प्राप्त है election commission के द्वारा इनके लिए हम चार conditions पढ़ेंगे पहले तो हुए है कि वो 6% votes प्राप्त करें किसी भी election में votes मतलब valid votes इसके लाव इनके साथ जो condition जुड़ी है वो ये जुड़ी है कि दो वो seats भी state में जीते हैं यानि दो seats उन्हें राज यानि state elections में जीतना है जिन्हें हम legislative assembly की चुनाओ या राज सभा की चुनाओ कहते हैं और प्लस एक लोग सभा की भी seat जीतना जरूरी है यानि कि उनका कम से कम जिस राज में हम बात कर रहे हैं उस राज की चुनाओ चाहे वो general election के दौरान हो चाहे वो state elections के दौरान हो उसमें 6% votes उनको मिले उस राज में 2 seat भी मिले और एक लोग सभा की seat भी मिले और अगर लोग सभा की seat से तो MP कहलाएगा अगर ऐसा भी होता है तो वो state party बन जाएगी तो इसमें देखे तीन conditions है 1 2 and 3 3 conditions है इसके बाद हम आते हैं यहाँ पर second condition क्या है कि अगर state के चुनाओ होते है यानि legislative assembly चुनाओ होते है केंद के चुनाओ की बात हम नहीं कर रहे है general elections की बात नहीं कर रहे है जिससे national government form होती है किसी भी राज सरकार के चुनाओ होते है तो उस चुनाओ में वो कम से कम 3% seats जीते है एक condition तो यह है या मतलब की इसमें और दिया गया है या तो इसे fulfill करें या तीन seats जीते हैं कम से कम उस राज के चुनाओ में जैसे मालीज अगर हम UP का example लेते है इसमें कोई condition नहीं है सिर्फ एकी condition है कोई भी प्लस हमने यहां पर नहीं लगाया जैसे हम अगर UP का example लें यह समझने के लिए तो UP में 80 seats हैं और इन 80 seats का अगर हम 3% निकालें तो यह लगभग जाएगा 2.4 यानि की लगभग 3 seats पढ़ेगा जैसे अन राज्यों में जहां पर कम seat हैं क्योंकि UP में सब जैदा seat हैं 80 MPs चुनके जाते हैं यहां से तो उन राज्यों में 3% seats हो सकता है कम हो तो इसलिए यहां पर condition डाल दी गई है तो वो चाहें 3% seats जीते हैं या minimum 3 seats जीते हैं और तीस्वी condition है कि 1 seat पर 25 seats यह seats आपकी लोगसभा की है लोगसभा की seats की हम यहां पर बात कर रहा है यानि जब लोगसभा की चुनाव होते हैं जैसे हम UP का example लें तो UP में 80 seats हैं यानि 80 seats पर MPs चुनके जाते हैं parliamentary elections होते हैं तो इसमें से आप इस हिसाब से कितने seat निकाल सकते हैं हर 25 पर एक seat जीतना है तो अगर आप इसे 25 से डिवाइट करेंगे तो यह बनेगा 25 त्रीजा 75 25 त्रीजा 75 यानि लगबग 4 seats बनेंगी यहां पर और इस परकार से हर राजियों का अलग-अलग होगा इसलिए यहां पर एक और कंडिशन रखी गई है कि कुछ राजियों के लिए इलेक्शन कमिशन अलग से व्यवस्था कर सकता है मानव जनरली यही माना गया है कि हर 25 seat पर लोग सभा की 25 seat पर एक seat चुनकिया आना लेकिन हर जगा तो एक जैसी seats है नहीं राजियों में कई राज जैसे हैं जहां पर 25 seat भी नहीं है तो वहां पर अलग से इलेक्शन कमिशन फ्रेक्शन से अलट करता है इसे मिटा देते हैं चौती कंडिशन यह है जो कि नई कंडिशन एक नया क्लॉज जोड़ा गया है यह किसी भी राज सरकार के चुना होता है यानि विधान सभा के तो वहां पर अगर वह 8% seats प्राप्ट करती है तो भी वह एक state party की तरह recognized की जा सकती है एक उसे राज इस तरह का दल माना जा सकता है यह percentage का आप क्या मतलब समझते हैं मालीजे 100 लोगों ने vote दिया यह हम मानते से 20 वोट्स invalid माने गए 100 वोट्स valid माने गए तो इसमें से 8 वोट्स या इससे ज्यादा अगर मिलते हैं तो 8% वोट्स कहलाएंगी यह आप हाट जगाव लागू कर सकते हो अगर वो percentage of votes है तो तो अगर किसी party को यह इस्तिती भी मिलती है उसकी तो भी उसे हम state party घोशित कर सक चाहिए अब हम चलते हैं बुक में देखते हैं कि बुक में क्या क्या के conditions आपको दी गई हैं समझाई गई हैं तो यहां पर बताएगे कि a party that secures at least 6% of total votes अगर उसे total votes के 6% मिलते हैं वो भी legislative assembly यानि विधान सभग जो चुना होते हैं किसी राज में अगर उसे 6% votes मिलते हैं और वो दो seats भी जीतती है तो उसे state party कहा जा सकता है तो मैं अब इसको ज्यादा detail में नहीं बताँगा क्योंकि मैं already explain कर चुका हूँ a party that secures at least 6% of total votes इन लोकसभा तो देखिए नहीं 6% को यहाँ पर एक data बनाया है अपना 6% यहाँ और 6% यहाँ जो कि हमने वहाँ आप भी देखा था कि अगर उसे 6% of total votes मिलते हैं लोग सभा elections में या assembly elections में वह भी कम से कम चार राज्यों में और कम से कम चार seats भी जीतती है लोग सभा में तो उसे national party माना जा सकता है तो मैं सब अलड़ी समझा चुका हूं यहां clear नहीं दिया गया according to this classification अगर इस classification को देखें there were seven recognized national parties तो अब यह data change हो चुका है मैंने बताया बाट है उनकी list भी मैंने आपको show कर दी थी 2018 की बाद थी मैं यहां पर आपको latest बता रहा हूँ 2019 elections के बाद की let us learn something about each of these parties लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यह बता दू कि चाहे national parties हो चाहे state parties हो उन्हें बरबर performance करते रहना पड़ता है इन criteria को fulfill करते रहना पड़ता है नहीं तो यह अपना status lose कर देंगी और ऐस होता रहा है अभी जो एट national parties है इसमें से तीन पर election commission की नजर है कि उन्हें कहा भी किया है कि आप अपना national party का status वापस ले लिजी जैसे त्रिनमुल Congress की हम बात करें तो TMC जिसे कहते हैं जिसकी ने 3 है मामताब energy let us learn something about each of these parties आए कुछ parties के बारे हम study करते हैं तो आगे बढ़न उन्हें recognize कर सकता है उनके performance के अधार पर national party गोशित कर सकता है state party गोशित कर सकता है अभी देखे state parties लगभग बावन है यह देटा थोड़ा बहुत यहां वहां भी होता रहता है हो सकता है कि आगे चलके घट बढ़ जाए और eight national parties जो मैंने आपको बताया था तो registration कराना है उसके बाद recognize unrecognized parties गोशित होती है और पिछले वीडियो मैंने बताया था कि लगभग अभी हमारे पास हमारे देश में जो registered parties है वो लगभग 2598 है जो विकीपीडिया के data के नुसार है और उसमें से लगभग 2538 parties unrecognized है और बाकी recognized है और recognized parties को क्या facilities मिलती है और मैं आपक सा चुका हूं national parties के लिए का conditions fulfill करनी होंगी state parties के लिए क्या condition fulfill करनी होगी क्या criteria fulfill करने होगे वो भी हमने अल्रेडी देख लिया चलिए कुछ state और national parties को study करते हैं अल्डिया त्रेंबूल कॉंग्रेस हलांकि शुरूबात तो कॉंग्रेस से करनी चीए थी क्योंकि सबसे पुरानी पाल्टी कॉंग्रेस है anyway AITC अल्डिया त्रेंबूल कॉंग्रेस लॉंच्ट ऑन 1 जनवरी 1990 तीसे हम जल जल ज़ पढ़ लेते हैं 1998 में यह पाल्टी सब्सक्राइब है था रिकरगनाइज देशल पाल्टी 2016 में इसे दर्जा मिला और अभी तक बरकरार है तो पाल्टी सिंबल इस फ्लावर संग्रास यह आप देख रहे हैं कमिटेट टू सिक्लिरिजम और फैडिलिजम अब इसकी आडिलोजी को हम देखते हैं कि सिक्लिरिज इन जर्नल इलेक्शन सेर्ड इन 2019 देखे तो बड़ा सब्डेट है यहां पर 2019 में चुना हुए थे इसको 4.07% वोड्स मिले थे और 22 शीट इस ने चीथी थी MP की मतलब पर्लेमेंटरी इलेक्शन में में मेंकिंग इट दा फॉर्थ लाजेस्ट पाल्टी इन लोगसभा गु पाल्टी का जो फाउंडिंग पादर है वो है कांसिराम, सीक्स टू रिप्रेजेंट एन शीक्यूर पावर फोर दा बहुजन समाज, यह लोग कहते हैं कि दलित समाज ज्यादा है और यह बहुजन समाज उसे कहते हैं, विच इंक्लूर्ट दलित और आदिवाजिस को सामिल करते हैं, बहुजन समाज में, यह विच जादा जादा जन जिस समाज में शामिल है, वो बहुजन है, इंडिया में इनकी जन संख्या सबसे ज्यादा है, यह मानते हैं, इसलिए इनको बहुजन कहते हैं, OOKC, यह जो other backward classes हैं, यह पिशड़ा बर्ग जिसे हम कहते हैं, religious minorities, जैसे Muslims हैं, Christians हैं, बहुत हैं, इन सब को भी ये अपनी ideology में, यानि ये मान के चलती है कि हम इनका representation करते हैं, इनके लिए बाते करते हैं, इनके लिए हम संगर्स करते हैं, draws inspiration from the ideas and teachings of साहु महराज, अब इनके जो विचारों को प्रेजित करने वाले लोग कौन से हैं, तो साहु महराज हो गया है, महात्मा फुले हो गया है, परियार है, रामस्वामी नाइकर परियार और बाबा साहब अमबेटकर, सब से इंपोर्टेंट तो यही है, इस तेंड फॉर तो इस तेंड फॉर देख भल, उनकी केर करना, उनके बारे में, पॉलिसीज बनवाना, उनकी बातों को, उनके से रिलेटेट इसूस को उठाना, अल इस तिंग्स यह पाल्टी करते हैं, उप्रेस्ट पॉपल, सताय होए लोगों की भी बात करती है, भी हम उनको रिप्रिजेंट करते हैं, अब यह है तो नेसल पर्टी, लेकिन इसका ज्यादा तर जो बेस है वो है उत्तर परदेश में, और घुज इसकी नेभरिंग स्टेट में है जैसे मदृ पर्देश में है जैसे मदफ पर्देश में है और चंछ उत्रखड में है उत्रखण में है डैली में पंजाब में भी है गुल्मंच मोलने वान ने उंटर परदेश में कई लिए बार बना और पहली बार जो गवर्मेंट इसकी बनी थी तुह उन्हें सपोर्ड लेना पड़ा था वोजन समाज पार्ट्य को इसमें बीजेपी ने भी मदद की थी शुरू में जब ये बनी थी मुखमंतरी इन दर लोगसभा एलेक्शन सेल्ट इन टोथाज़न नाइंटीन इट पॉर्ड एवाउट 3.63 परसेंट बोर्स एन सिक्योर 10 सीट इन दर लोगसभा ते लेटेस्ट डेटा है 2019 का आगे चलते है इसमें हम भारती जन्ता पाल्टी के बात करें, 1980 में इसका गठन हुआ वा रिवाइविग अर्सट वाइल भारती जन्संग करके दल था तो उसी को इन्होंने भारती जन्ता पाल्टी में कनवर्ट किया और स्यामा परसाद मुखर जी ने इसकी निउव डाली थी 1951 में भार इंडिनेटी में, wants to build a strong and modern इंडिया, भारती जन्ता पाल्टी की आडिलोजी क्या है कि एक बहुत ही मजबूत और आधुनिक भारत होना चाहिए by drawing, इनको कहां से inspiration मिलती है, inspiration from India's ancient culture, ये भारत की जो पुरातन संस्कृती है, ancient culture है, उसकी जो values हैं, जिसे कहा जाता है कि वसु दिन देल उपाध्याइज आईडियाज तो दिन देल उपाध्याइज को भी ये लोग काफी मानते हैं, तो उनके विचारों से भी प्रेडित हैं, जो कि integral humanism की बात करते हैं, यानि अंतियोदे की बात करते हैं, कि anti-maadmi का भी उदय होना चाहिए, सब का भला होना चाहिए, मानोता की बात करते हैं, सारे मानों एक होके, यानि integral humanism की बात करते हैं, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, cultural nationalism की बात करते हैं, जिसे हिंदुत भी कहा जाता है, हिंदुत को आब हिंदु ना समझे, हिंदुत को मतलब ये होता है, राष्टवाद, सांस्कृतिक राष्ट करना चाहिए, अपनी राजनेती वह इसी किर्दगिर्द रखती है, और आपने देखा भी होगा, जो मौधी गोवर्मेंट है, वह military को strong बनाना, और borders को strong करना, और कैसे अधनिक भारत बनाया जा सकता है, उसके लिए प्रयास रती है, चाहिए railways हो, चाहिए roadways हो, चाहिए air हो, चाहिए दूर से दोसों से, संबंद स्थाबित करने की बात हो, और digital India भी देख लीजे, एक नई चीज है, जो हमें देखना की मिल रही है, wants full territorial and political integration of Jammu and Kashmir, और Jammu and Kashmir को लेकर एक और नीती है इनकी, कि ये भारत में पूरी तरह से मिला लिया जाना चाहिए, तो इसके बारे में मैं अल्रेडी डिसकस कर चुका हूँ, कहीं न कहीं, किसी पार्ट में, विद इंडिया, एक uniform civil court भी होना चाहिए, यानि हमारे हाँ, देखे, Muslim personal law है, और Hindu का भी है, तो सब अलग नहीं होना चाहिए, हमारे हाँ एक law होना चाहिए, जो सब पलाग होना चाहिए, क्य और जो धार्विक प्रवड़तन होता है, कि पता चला आपने धर्म बदल लिया, खासकर भारत में क्रिस्टिन्स काफी जादा एक्टिव है, इन सब चीजों को लेके इन सब का वो विरोत करती भारती जनता पाल्टी, इट सपोर्ट बेस इंक्रीश्ट सब्स्टेंशली इन नाइटीन नाइटीन, नाइटीन नाइटीन के बाद अचानक मंदिर मुद्दा भी चल रहा था, और मंडल कमिशन भी चल रहा था, तो वहां से बढ़ना शुरू हुई, और फिर देखे, 2014 में भी, पूर्ण महमत और 2019 में भी और भी से ज़्यादा जीत करी आई, कभी इसक साथ सीट्स भी नहीं है उसके पास, पार्लियमेंट में, और 2014 के चुनाओं में तो उसके पास 10% सीट्स भी नहीं थी, लोगसभा की, क्योंकि इसके लिए अपोजिशन पाल्टी बनने की भी काब्यत उसके अंदर नहीं थी, अर्लियर लिमिटेट तो नॉर्थ और वेस्ट और र Services North India की है एकडर पार्टी है और लोग ये भी कहते हैं कि RSS का भी सस्पोर्ट रहता इसको तो उनके भी लोग मदत करते हैं, पूरब में तो काफी सकसेशन पाल्टी, कई राज्यों में पूरब में पूम में जायो असम हो, जायो शिक्किम हो, इनकी इप सरकारे हैं, नॉर्थ इस्ट एं टू रूरल इडिया, फिर ग्रामड़ी लाकों में फैलिये पार्टी, नॉर्थ इस्ट मैंने आपको बताया है, इन्डिये क्या होता है, हमने पिछले पार्ट में पढ़ाता, इन्क्लूडिंग सेवरल रिजनल पार्टी तो अटल बहरी बाजपई के नित्रत में, अब तो नहीं रहे उस दिनिया में वो, तो कई पार्टी इसको मिलकर लगबग 20 से भी ज़्यादा पार्टी हैं थी, उनको इकठा करके उन्होंने एक सरकार बनाई थी और 5 साल सक्षल चलाई भी, फ़र्ष्ट कॉलेशन गवर्मेंट जो 5 साल तक चल सकी, वो उसका सरे अटलबेरी बाजपेई जी को ही जाता है, और NDA आज भी वर्क कर रहा है, अब दूसरा क्या है, आपको याद होगा UPA, यानि United Progressive Alliance, जिसका लीडर है Congress, और इसकी लीडर है BJP, इंक्लोडिंग सेवरल रिजनल पार्टी, इसमें कई रिजनल पार्टी थी, BSP थी, तिरिनबूल कॉंग्रेस थी, इमर्जड ऐड लार्ज़ेस्ट पार्टी, विद 303 मेंबर्स इन 2019 लोग सभाई लेक्शन्स, अब 2019 के जब चुना हुए, तो 303 सीट जीत कर अकेले, यानि NDA के और जो घटक हैं, यानि जो और जो पार्टी हैं, NDA में शामिल उनको जोड लिया जाए, 353 सीट एंडिय की थी, और जिसमें से 330 अकेले, भार्टी जनता पार्टी की थी, और सरकार बनाने के लिए 276 सीट चाहिए होती है, जबकि 303 सीट थी, तो अकेले पार्टी बना सकती थी ये सरकार, लेकिन फिर भी NDA को साथ लेके चलती है पार्टी, और NDA की टोटल टैली 353 है, और BJP अकेले को 37.6% वोर्ट्स मिले थे, और पूरे NDA की टैली हम निकालें तो लगबग 45% था, यानि टोटल वोर्ट्स का 45% तो आप अंदाजा लगा लिजए कि बाकी सब सिमट गए 55% में, 45% अकेले NDA को मिला था, तो लोगों ने भरपूर वोट दिया, जैसा है कि आप इमेज में देख रहे हैं, कि किस प्रकार से, सीट्स का रिप्रेजेंटिशन आपको दिख रहा है, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में, करेंटी लीड़ दा रूलिंग NDA गौर्मिंट इन दे सेंटर, तो NDA कौर्मिंट है सेंटर में, इसके बाद हम आते हैं, कम्मिनिस्ट पर्टी, इनकी सोशलिस्ट आइडिलोजी होती हैं, लेनिन, माक्स, एंट सेटर, फॉर्मिंट इन 1925, 1925 में ये पर्टी बनाई गई थी, बलीफस इन यानी आजादी की पहले, बलीफस इन माक्सिजम, लेनिनिजम, मैं अल्रेड़ी बढ़ता चुका हूँ आपको, इस समाजबात की बात करते हैं, और क्लास नाइन के लिए मैंने टुटोरियल बनाया हुआ है, सैकेंड चैप्टर का, उसे आप इस्टडी कर लीजे, सिकुलरिजम एंड डेमोक्रिसी की भी बाते करती हैं, और धर्म को तो ये जो य। ॹनिस्ट पेंटी मान्ती नहीं थी हैं, क्योंकि मांक्स ने काहा था है कि धर्म तो अफिम की तरह है, अपोश तु द फोर्सें सेससियों यानी जो अलगावध की बाते करते हैं, उनके खलाफ रहते हैं, Communism के खिलाफ है जिसे कहा जाता है Accepts Parliamentary Democracy Parliamentary Democracy को वो मानती है जैसे इंडिया में है Parliamentary Democracy It accepts it A means of promoting the interest of the working class और working class की interest की बात करती है Farmers की बात करती है, गरीबों की बात करती है मनलब ये दावा करते हैं कि हम उनकी बाते करते हैं It came week after split in the party in 1964 1964 में इसके दो टुकड़े हो गए That led to the formation of CPIM लिखा रहता CPI है Communist Party of India और ये है Communist Party of India Marxist जिसे हम आगे पढ़ेंगे 1964 में इस party का गठन हुआ इसके घटक के रूप में से तूट कर निकली Significant presence in the states of Kerala में Kerala में काफी आज भी है वेस्ट बेंगाल में भी है Punjab, Andra Pradesh and Tamil Nadu ज्यादा तर इसका केडला में है और वेस्ट बेंगाल में वेस्ट बेंगाल में तो एक समय कई साल तक लगातार Communist Party of India की ही सरकार रही Its support base had gradually declined over the US लेकिन अब इसका base देदरी कम होता चला जा रहा है It secured less than 1% votes and two seats in the 2019 लोगसभाई elections अब बताई इसको इतना कम percent of vote मिला और दो ही seats मिली 2019 लोगसभाई elections में तो इसलिए election commission ने कहा हुआ है कि आप national party के status वापस ले लीजिए advocates था मतलब की बात करती है वकालत करती है the coming together of all left parties to build a strong left front हाँ ये कोशिश करती रहती है कि अगर NDA है और UPA है और parties को मिलाकर जिसे सपा है बसपा है इन सब को मिलाकर एक front बनाया जाए जिसे अकसर कहा जाता है left front वाम मोर्चा 2019 में भी इन्होंने बनाया था कस के नाने कितनी party जुड़ गई थी सब धरासाई हो गई तो कहा जाता है कि जो ये मोर्चा है ये आउसरवादी है वस चुनाव के समय बनता है फिर भी खर जाता है Communist Party of India Marxist founded in 1964 में जो अभी हमने उपर पढ़ा था beliefs in Marxism पर ये Marx बात को मानती है Leninism को मानती है Support Socialism समाजबात की बात करती है धर्न प्रप्रेक्ष्टा की बात करती है लोकतंत की बात करती है Imperialism के खिलाफ है Communism के खिलाफ है सामप्रदाइक्ता और सामराजजवाद जैसे England ने इंडिया को गुलाम बनाया हुआ था समाजबात की बात करती है Accepts Democratic Elections यानि लोकतंत में विश्वाच करती है Useful and Helpful Means For Securing the Objectives of Social Economic Justice समाजिक आर्थिक नयाए की बात करती है यानि ये भी गरीब लोगों की बात करती है कि समाज में उनको बरबर का इस्थान मिलना चाहिए और आर्थिक नयाए भी होना चाहिए अगर देश को एकनॉमिक प्रोग्रेस हो रही है तो उसका फाइदा इनको मिलना चाहिए Enjoy strong support इन्वेश्ट पंगाल में अच्छा strong support है केडला में भी है तरुपरा में भी है Especially among the poor गरीबों के बीच में जाथा है फैक्ट्री वर्कर्स के बीच में फार्मर्स के बीच में अग्रिकल्चर लेवरर्स के बीच में और इंटलीजेंसिया ऐसा भी कहा जाता है कि जो कमनिस्ट पार्टी है इसमें इंटलीजेंसिया काफी ज्यादा है critical of the new economic policies हाँ चाहे वो कमनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया हो चाहे कमनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया माक्सिस्ट हो यह एकनॉमिक पॉलिसी का लिबरलाइजेशन का भी रोत करती है that allow free flow of foreign capital and goods into the country की भाई विदेशी समान खुले तार पर नहीं आना चाहिए इंडिया में पर नाम तुना होगा अपने अभी इनके नाम रिकॉर्ड है सबसे ज्यादा समय तक मुख मंत्री बने रहने का इंड़ 2019 लोग सब एलेक्शन इट वोन एबाद 1.75 परसेंट वोर्ट्स एंड थ्री सीट इसके बाद आता है इंडिया नेसल कॉंग्रेस यानि आइन सी पॉप्लर्ली नौन इस पॉर्णी पाल्टी सबसे पॉरानी पाल्टी वन अप अपना इस्तान रखती है 1885 इसके गठन किया गया लेकिन ध्यान रहे कि वह आजादी के समय था और महात्मा गांधी जैसे और सर्दारवला भाई पाटेल जैसे लोग इसके इसके सदसे थे कंतä इसके बहुत इtar आख के एक सब्सक्ता पाल्टीक्सॉ श्का रहा है अच्ऺरेंश में पाल्टी अगीज्या के बाइच परशए अपनाध में करके इसको काई बीच पे आप दाफनांटी जैंडॆ बहूं। तो जवाला नेरू के नेतरत में काफी योगदान उनका भी था कि पाल्टी का ये था कि मॉडरन इंडिया होना चाहिए स्टिकुलर डेमोक्रिटिक रिपॉब्लिक होना चाहिए धर्म और पेक्स भी होना चाहिए 1977 तक लगातार है तो रही नेवाला नेरू परदानमंतरी बनते हैं थाप से लेकर 1977 तक लगातार वह ही इमर्जेंसी जब डिकलियर की जाती हुआ असी के बाद सब मामला भडता है आफिर 1980 से 1989 तक रही आफिर 1989 से लेकर आगे इसका पतन शरू हो गया सीट्स कम होती चली गई लेकिन अभी भी एक कंटिनिश टू बी प्रेजेंट फ्रॉट देश में फैली हुई है पाल्टी कटिंग अक्रोस सोचल डिविजन्स ये कहती है कि हम समाज में किसी के साथ बैदबाव नहीं करते हैं और हमें सब कवोट मिलता है चाहे वो दलित हों चाहे वो आदिवासी हों अगर हम बीच का पॉइंट लें तो जो लेफट इस्ट होते हैं वो थोड़ा रेडिकल्स माने जाते हैं और तेज चेंजेश चाहिए उनको जैसे बीजेपी को हम कह सकते हैं कुछ रेडिकल पार्टी है ये बीच की है यानि तो इसका जो इडलॉजिकल ओरिंटेशन सब्सक्राइब पर्वाइब सेफ़ेयर इंटरियु और फॉरेंled मे करती हैं तो बथे आई इंची सपोर्ट नियु क्टावर्ण है तो ये किसकी बात करती है तो इसको बदी है घृषजए जो गरिब के मिगने इह इथान इनकी गरीबों को नुक्सानना हो। लीडर ऑफ द उनाटिक प्रोग्रेशिव अलाइंस और यूपीए की लीडर भी है। जो मैंने आपको पहली बताया। गोर्मेंट फ्रॉम्ट फॉम्ट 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 नाइटीन यानि कि 2004 से लेके 2019 तक यह अभी भी य जाधा। आगे है नेशलिस्ट कॉंग्रेस पाल्टी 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 से और यह कहती है कि भाई इसी इसू पे थोड़ा से अलग भी हुई थी कि भारत की जो बड़े पद हैं जैसे प्राइम निश्टर है राष्ट पती है वो भारतियों को ही मिलने चाहिए इंडियन-बॉर्ण पीपल को मिलने चाहिए अमेजर पार्ट इन महाराष्ट में इसका बहुत बड़ा प्रभाव है एंड है जैसे शिगनिफिकन्ट प्रिजिशिंट में घालिया में मनीपूर में असम में भी प्रभाव है और अभी महाराष्ट में क्या स्थिति है अभी महाराष्ट में यह स्थिति है कि इन्हों ने शिवसेना को भी सपोर्ट किया हुआ है जो कि कभी बीज़ेपी की नजदीक मानी जाती थी ती प्लस NCP प्लस सिवसेना तीनों ने मिलकर सरकार बनाई भी महारास्ट में और अउटसाइट सपोर्ट है और मुक मंदरी सिवसेना का है उद्धव ठाक रहे स्टेट पर्टी तर राज इस्तर के दल other than these seven parties, seven parties छोड़ दी जाए, most of the major parties of the country are classified by the election commission as state parties, तो काफी parties हमारे है state parties है, these are commonly referred to as regional parties, ये regional parties भी कहते हैं, yet these parties need not be regional in their ideology, हाँ ये जरूरी है, नहीं है कि वो regional party होने के नादे किसी एकी region में सक्री रहे हैं, या उनका outlook सिर्फ इस्टेट से related हो, देश के प्रतिवीन का outlook होता है, द्रिश्टी कोड होता है, some of these parties are all India parties, कुछ parties तो ऐसी हैं, जो all India parties है, मतलब कई राज्यों में चुना रहती है, that happened to have succeeded only in some states, लेकिन कुछ ही राज्यों में सपलता में लिए, parties like समाजवादी party है, राष्टी जनतादल है, national level political organizations है, राष्टी इतर की जो political organizations है, यह जो दो दलों को धान दिया गया, आपको समाजवादी party, राष्टी जनतादल समाजवादी party है, राष्टी जनतादल समाजवादी party मुलायम सिंग की party है, आपने अकले सादो का नाम सुना होगा, तो नेसल लेबल के भी political organizations है, इनके with units in several states और कही राज्यों में इनकी units है, बल्लाब इनके organizations work करते हैं, some of these parties like बीजु जनतादल जो के उडिशा में है, सिक्कीम डेमोक्राटिक फरंट है, सिक्कीम में है, मीजो नेशनल फरंट है, मीजोरम हो गया, तेलंगाना राष्टी समिती है, और conscious about their state identity, तो देखिए इसमें जो कुछ नाम जीए कि इस बीजु जनतादल, तो ये state identity को लेके ज़्यादा सजग रहते हैं, यानि हमारे राज और वहां की जो culture है, उसकी पहचान, language, etc. तो वो बरकरार रहनी चाहिए, तो ये कुछ उदारन इन पार्टियों के हो गए, औ पहचान पाएंगे, इनका नाम इस टेट से मिलता जूलता भीज, आप नहीं पहचान पाएंगे, कि उडिशागी है, सिक्किम से सिक्किम, मीजो से मिजोरम, तेलंगाना से तेलंगाना, तो ये पार्टियां राज को लेके जादे कॉनसों से हैं, वर दे लाज्ट थी डिके काई राजियों के राज्जें कब में रहा गएंगे अकली से सिलुग ताकत भारी को लेक्ने देुक्त से में पार्लेमेट आप बत। तो इस तरह से हमारी पार्लेमेंट में भी रिप्रेजेंटेशन वेरीट फॉर्म में देखनों के मिलता है पता चला कि पता चला कि बचे सिर्फ चालिस चालिस सीटों पर माली जए 20 पे आ गई कोई त्रेनबुल कॉंग्रेस आ गई और 10 बीस पी आ गई तो अब कितनी दो पार्टी आ इधर दो पार्टी आ इधर तो कुल मिला कि चार पार्टी आ ही पार्लेमेंट में बैठेंगी लेकिन अब देखे डाइवर्सिटी का बाती है जब उसमें तो कोई भी एक राइष्टी दल अपने दम पर जब मेज़ॉर्टी उसे नहीं मिलती है मेज़ॉर्टी के मतलब 276 सीट्स नेशल कॉर्मेंट फॉर्म करने के लिए जब नहीं मिलती है तो कॉलिशन कॉर्मेंट फॉर्म होती मैं आपको अर्ड़ी बता चुका हूं तो 9 ने दल को भॉमत नहीं मिलता था इतनी सीट्या के लिए नहीं मिलती थी 2014 से चेंज हुआ देखिए मनमोहन सिंग की गॉर्मेंट 2004 से लेके 2014 तक रही 10 साल लेकिन इसको भॉमत कभी नहीं मिला और तो और इतने बड़े देश में इतने बड़े लोकतंत्र में जो मनमोहन सिंग प लेकिन 2014 के बाद as a result the national parties are compelled to form alliances तो इसलिए फिर alliance बनाने शुरू हो गए जिने हम कहते हैं कि गड़बंधन यहीं parties मिलकर अपना ग्रूप बनाती है और उसमें state parties को शामिल किया गया तो यह diversity देखनों को मिलती है सिंस 1996 नेरली every one of the state parties has got an opportunity to be part of one or the other national level coalition government इसको मुलब क्या संजे इसका मुलब यह है कि उनने 1996 कि से लेके और आज तक लगभगजान इमानी state parties को पार्लेमेंट में आने का government का हिंसा बनने का मौका मिला है this has contributed to the strengthening of the federalism इससे हमारा federalism strong होता है democracy strong होती है क्योंकि democracy का मतलब ही है ज्यादा ज्यादा लोगों का participation हमारे देश में यह जो alliances जो दो alliances हमने बात की यह coalition government का form होना इससे democracy मजबूत होती है मैप कहा गया आगे देखने के लिए तो भाई मैप आप खुदी देख लीजाए आपके book में दिया गया होगा इसमें state parties को दिखाया गया जानी regional parties को दिखाया गया टूथ हम इसमें उत्तर परदेश को देखे है तो उत्तर परदेश में देखी ऊपर ही सबसे दिया गया यह एरो आया हुआ है राश्टी लोगदार और समार्वादी पार्टी इसमें बीएसपी को इसलिए नहीं सो किया गया है क्योंकि वह राश्टी दल है ऐसी अगर हमाई धर पश्चिम बंगाल में तो देखें वेश्ट बंगाल में यहां पे औल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक सब्सक्राइब तो यह यहां पर टीमसी का जिक्र नहीं है क्यों क्योंकि राश्टी दल है वह यह रहा आपका सिक्किम डेमोक्रिटिक फ्रंट यह सब स्टेट पार्टी जवाब देख रहे हैं मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे जो कुछ भी इस नेसल पार्टी स्टेट गुट बाई तेक केर